তোকে টুসু জলে দিব না, हमारी মনের কতর भावना, तोके टुसु जले দিব ना। tusu parv एक ऐसा पर्व है जो साल भर के लिए ये लोग तैयारी करता है, साल भर के लिए tusu parv कब आएगा कह के।
झारखंड संस्कृति की राजधानी है और ऐसे में हम एक नए शख्स के साथ मिलेंगे जिनका नाम है डॉ. राजाराम महतो। झारखंड में एक सबसे लोकप्रिय पर्व है सर tusu parv, क्या है सर ये?
tusu parv अगर कहा जाए तो यहाँ के लोगों के लिए, झारखंड के लिए, बंगाल के लिए, उड़ीसा के लिए, पूरे देश के लिए बोल सकते हैं, ये स्वाभिमान का प्रतीक है। tusu parv ही एक ऐसा पर्व है जो खास करके महिलाओं के लिए उन उन्मुक्त त्यौहार है। इसी में एक महिला लोग पूरा फ्री होकर काम करती है। tusu parv एक ऐसा पर्व है जो साल भर के लिए ये लोग तैयारी करता है, साल भर के लिए tusu parv कब आएगा कह के, इसलिए तैयारी करता है कि tusu parv जो गरीब से गरीब लोग के घर में धान चावल होता है, कृषि प्रधान त्यौहार है और धान चावल होता है और सबका घर में गुड़ पीठा, मांस चारपा, छिलका पीठा, मूढ़ी गुड़ पीठा होता है। और ये tusu parv शुरू होता है अगहन संक्रांति के दिन। अगहन संक्रांति पंद्रह दिसंबर अगहन संक्रांति होता है। और ये टुसु चलता है, आपको ये पूजा करती है कुंवारी लड़की लोग खास करके। टुसु का महत्व है कि ये कुंवारी लड़की लोग पूजा करती है, किसी घर में टुसु का स्थापना करती है पंद्रह दिसंबर से, और ये चलता है तेरह तारीख तक, तेरह जनवरी तक। और चौदह को मकर संक्रांति होता है अधिकतर, तो मकर संक्रांति के बाद टुसु का विसर्जन किया जाता है। तो इस साल पंद्रह का है तो पंद्रह करेगा, मकर संक्रांति के दिन विसर्जन करता है। और विसर्जन के साथ साथ लगातार एक महीना आपका ये हर नदी के किनारे मेला लगते रहता है। चौदह तारीख से जो विसर्जन शुरू करता है, महीना दिन हर जगह हर नदी के किनारे, आपका रांची जिला से पूर्वी चल जाइए, मिदनापुर, बांकुड़ा, गेवझर, उड़ीसा, रायरंगपुर, सब जगह टुसु का मेला लगता है। और ये कोई मंत्र उच्चारण नहीं होता है, टुसु केवल कुंवारी लड़की लोग अपने मुंह से जो गीत निकलता है, बालाएं गीत निकालती हैं, टुसु जो माँ थापी अगहन संक्रांति को शुरू करती है। सो तोके टुसु जले दी बनाए भाव विभोर होके माने पानी में नहीं देंगे बोल के वो लोग एकदम भावुक होके टुसु को पानी में देती है।
इसके पीछे क्या इतिहास क्या रहा है सर tusu parv को लेकर के?
ये tusu parv का बहुत लोग बहुत तरह बोलते हैं, लेकिन मेरा जहाँ तक अध्ययन है, टुसु का जो कुरमाली साहित्य में सब वर्णन है, ये अधिकतर देखिएगा बांग्ला विद्वान लोग लिखा है कुरमाली के बारे। डॉक्टर धीरेन्द्र शाह बांग्ला का हेड था यहाँ पर, वो बहुत लिखा है। वो लिखा है यहाँ के लोगों का भाषा संस्कृति यही लोग बचाए, ये सब लिखा है। ये राजाराम नहीं बोलता है, किताब बोलता है। ये डॉक्टर सुधीर कर्णपाल कर्णपाल उसमें टूसू पुराण के नाम में किताब लिखा है कि टूसू एक गरीब कृषक कुर्मी परिवार की एक लड़की थी जो बहुत ही अति सुंदर थी। उस समय क्रूर राजा कि उसको ज़बरदस्ती शादी करना चाहता था, लेकिन लोगों का ये इच्छा नहीं जचा और लोग मीटिंग करने लगा। महतो के साथ साथ जो वहाँ लोग रहता था, सभी जात धर्म के लोग, मुड़ा मानकी सब लोग का मीटिंग हुआ कि भाई ये तो अन्याय होगा और राजा को हम लोग नहीं सौंपेंगे बोल के ये लोग मीटिंग शुरू करने लगा गांव-गांव। और टूसू के नामक टूसू ने उस बार एक कृषक सैनिक बनाया जिसको हम लोग फौजी खेल के रूप में जानते हैं। और ये टूसू अगर बोलिएगा क्रिकेट का तो वहीं से शुरू हुआ है। क्रिकेट कहाँ से आविष्कार हुआ है कोई बोलेगा तो राजा राम महतो प्रमाण कर देगा आपको। वहीं से क्रिकेट शुरू होता है, फौजी खेल से शुरू होता है। और टूसू का जो सैनिक लड़ा नदी के किनारे, राजा को टाइम दिया कि ठीक है आइए, और इधर से भी सज धज के अपना टूसू को पालकी में बैठा कोई जिसको हम लोग चौड़ल बोलते हैं, और नदी के किनारे पहुंचा। तो राजा के साथ बंदूक बारूद था, ये लोगों के पास लाठी तीर धनुष था, तो बंदूक के सामने ज़्यादा देर नहीं टिक सका। बहुत ही किसान लोग मारे गए, गांव के लोग मर गए, यहाँ के महतो भाई लोग और भी जो समाज के लोग जो गए थे, बहुत लोग यहाँ पर शहीद हुए। तब देखी टूसू कि मेरे चलते इतना लोग मर रहा है और इतना ही हो गया है, तो किसान समुदाय को बचाने के लिए बोले कि मेरे चलते ऐसा हो रहा है, तो उसी समय वो नदी में कूद के अपना जल समाधि ली। उसी के यादगार में आज भी टूसू लोग मनाते हैं, धूमधाम से मनाते हैं। और ये एक हम लोग का संदेश दे के गई कि हम लोग बेटी बहन के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये तैयारी झारखंड नहीं, जो यहाँ के लोग रहने वाले हैं, उड़ीसा के रहने वाले जो गोत्रधारी लोग हैं, सभी लोग एकजुट होके इस लड़ाई को लड़ा था। इसलिए इसको हम कह सकते हैं कि ये झारखंड के स्वाभिमान का प्रतीक है। टूसू आपस में सद्भावना का प्रतीक है, तपस्या का प्रतीक है, और यहाँ के लोगों की एक भावना, एक साथ रहने का, छठी में नाचने का, नाचने का, गाने का जो सीख दिया है, यही tusu parv से ही देता है। tusu parv के बाद हम लोग पंद्रह जनवरी, इस साल शायद सोलह जनवरी होगा, उस दिन हम लोग नया वर्ष मानते हैं। यही एक त्यौहार है जो हम लोग सबको बेटी ब नया वर्ष पंद्रह से मानते हैं, नया वर्ष मानते हैं। उसी दिन हम लोग बोलते हैं आखान यात्रा।
आखान यात्रा मतलब खेत में हाल घुमाते हैं, इसलिए नया वर्ष मानते हैं। और नया वर्ष के साथ हम लोग का जितना शादी ब्याह सब काम हम लोग का शुरू होता है।
Bindash Bol News, आज की खबर आज ही पढ़ें।